हेलो, नमस्कार बच्चों, मैं तिवारी सर आपके बीच में फिर उपस्थित हुआ हूँ। आपने पिछली क्लास में सेल साइकिल की स्टडी की थी। सेल साइकिल एक्चुअल में किसे कहते हैं, ये आपके सामने बनी हुई है। तो उसमें है साइकिल में हमने दो स्टेजेस पढ़ी थी, एक इंटरफेज स्टेजेस थी और एक एम फेजेस था, माइटोटिक फ़ेज़ था। तो इंटरफेज में हमने तीन सब उसकी अवस्थाएँ पढ़ी थी, जी वन एस, जी टू। इस अवस्था में सेल प्रिपेयर होती है डिवीज़न करने के लिए, और आपने पढ़ा था उसमें कि ये सबसे लंबी अवस्था होती है, इंटरफेज रेस्टिंग स्टेज कहलाती है, इसमें किसी प्रकार का डिवीज़न नहीं होता। जब आप एम फेज में जाएंगे तो माइटोटिक फेज में क्या होता है, तो माइटोटिक फेज में इसमें दो प्रकार से सेल डिवीज़न करती है, माइटोसिस डिवीज़न और मियोसिस डिवीज़न। आपने सेल साइकिल में भी जाना था कि इसका पर्पस क्या है, तो इसका पर्पस सिंपल सा है, इसमें पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल्स का निर्माण करना। यहाँ पे देखिएगा, तो हम आते हैं देर ना करते हुए माइटोटिक डिवीज़न। माइटोटिक डिवीज़न को हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम सोमैटिक सेल डिवीज़न भी कहते हैं, इसको हम समसूत्री विभाजन भी कहते हैं, और ये हमारे सोमैटिक सेल्स में ही डिवीज़न का काम करती है। देखिए दो प्रकार के डिवीज़न होते हैं, माइटोटिक और मियोसिस। तो माइटोटिक ये सोमैटिक सेल को डिवाइड करती है और मियोसिस डिवीज़न जो होता है वो रिप्रोडक्टिव सेल्स को डिवीज़न करने का काम करता है। तो what is the mitosis? तो माइटोसिस मीन्स होता है वन सेल से, पेरेंट सेल से क्या करती है, दो डॉटर सेल्स का निर्माण करती है। यहाँ पेरेंट सेल हो गया और ये दो डॉटर सेल्स हो जाए। इनकी इम्पोर्टेंसी क्या है, तो इम्पोर्टेंसी ये है कि ये दोनों डॉटर सेल्स ये पेरेंट सेल्स के समान ही होती हैं, गुणात्मक व संख्यात्मक दृष्टि से समान होती हैं। किसके? अपने पेरेंट सेल से। इनमें किसी भी प्रकार का क्रोमोसोम में परिवर्तन नहीं होता और ना ही इनमें नंबर्स बढ़ते हैं। ये नंबर डिवाइड होते रहते हैं, सेल्स के समान होती हैं, इनमें क्रोमोसोम में परिवर्तन नहीं होता। तो ये सबसे इम्पोर्टेंस ध्यान देने वाली बात है कि ये जो डॉटर सेल्स हैं किसके समान होंगी, तो अपने पेरेंट सेल के समान ही होती हैं, इनकी संख्या में परिवर्तन नहीं होता। अब ये माइटोसिस शब्द दिया किसने, तो माइटोसिस शब्द सर्वप्रथम वॉल्टर फ्लेमिंग नामक वैज्ञानिक ने दिया था। इन्होंने एनिमल्स में सर्वप्रथम देखा था और प्लांट्स में स्ट्रॉसबर्गर नामक वैज्ञानिक ने खोज किया था।
माइटोसिस। अच्छा, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होती है, धागेनुमा, ठीक है। और सबसे अच्छा हम अपने छात्रों को ये बताना चाहेंगे कि यदि माइटोसिस की स्टडी करनी है या क्वेश्चन कोई पूछता है कि माइटोसिस का अध्ययन करने के लिए सबसे बेस्ट मटेरियल क्या है, तो ओनियन का रूट टिप, जो प्याज का मूल शीर्ष होता है, सबसे बेस्ट टेक्निक है आइडेंटिफाई करने के लिए, जिसको हम लेबोरेटरी में प्रयोग कर सकते हैं, लेबोरेटरी में। अच्छा, ये माइटोसिस के माध्यम से होता क्या है, तो जेनेटिक स्टेबिलिटी यानी अनुवांशिक स्थायित्व होता है। इसमें किसी प्रकार के क्रोमोसोम नंबर में परिवर्तन नहीं होता, ये आप इसका इम्पोर्टेंस बता सकते हैं। ये किसी प्रकार के क्रोमोसोम का परिवर्तन नहीं होता, जैसे पेरेंट्स में होता है वैसे ही डॉटर सेल्स में होती है। ये सेल के डेवलपमेंट एंड ग्रोथ में हेल्प करता है, सेल की मरम्मत रिपेयरिंग में हेल्प करता है, और बाउंड हीलिंग किसी प्रकार का घाव होने पर ये ए, उसमें रिपेयरिंग का काम करता है। अब आपने पढ़ा था सेल साइकिल में कि इंटरफेज अवस्था होती है, इंटरफेज के बाद एम फेज होता है। तो उसमें आपने एम फेज में पढ़ा था साइटोकाइनेसिस। तो उसमें ये पढ़ा था कि ये टू टाइप्स का होता है एम फेज, कैरियोकाइनेसिस और cytokinesis. What is the karyokinesis? तो कैरियोकाइनेसिस क्या होता है, कैरियोकाइनेसिस के माध्यम से आइडेंटिफाई किए करते हैं केंद्रक का। तो इसमें देखिएगा ये माइटोटिक डिवीजन जो हुआ ये कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस में डिवाइड हुआ। कैरियोकाइनेसिस मतलब होता है केंद्रक का विभाजन, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस यहाँ पे होगा। तो उसमें आपने पढ़ा था ये पहले होगा, है ना, ये बिफोर होगा, और ये क्या होगा, ये आफ्टर होगा। ये चीज़ ध्यान रखना आप। तो पहले कैरियोकाइनेसिस का डिवीजन होगा और बाद में किसका होगा, साइटोकाइनेसिस का इसमें। और ये देखिएगा कैरियोकाइनेसिस के चार फेजेस हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। केंद्रक के विभाजन, ये देखिएगा यहाँ पे सिंगल न्यूक्लियस है, फिर इसमें दो सेल्स का डेवलपमेंट हुआ और ये दोनों सेल्स साइटोकाइनेसिस के द्वारा न्यूक्लियस का निर्माण करती हैं। प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, तो प्रोफेज आपने पढ़ा था ये इसमें क्या क्या करते हैं, तो ये देखिएगा प्रोफेज जो स्टेज होती है इसमें चूँकि ये लॉन्ग स्टेज होती है और प्रोफेज में जब आप देखिएगा तो यहाँ अर्ली जो पूर्व अवस्था होती है इसमें क्रोमोसोम कुछ ऐसे दिखाई देते हैं लिपटे हुए धागे नुमा संरचना, और ये तारक केंद्र के, ये तारक केंद्र इधर साइड में रहता है। दूसरे में सिस्टर क्रोमेटिड बन जाती हैं, मिड में जो मध्य भाग होगा उसमें सिस्टर क्रोमेटिड देख रहे हैं आप बन गई। और तीसरे में ये जो क्रोमोसोम की ये लेयर है चारों तरफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर यहाँ बन जाती हैं, और ये समाप्त हो जाती है, है ना। तो लास्ट में एक स्ट्रक्चर डेवलप हो गई। और फिर आप मेटाफेज देखेंगे तो मेटाफेज में क्रोमोसोम की आकृति का स्टडी करते हैं, आकार में कैसे परिवर्तन होता है उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए हम मेटाफेज अवस्था इम्पोर्टेंट अवस्था होती है। ये मार्फोलॉजिकल स्टडी करती है क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर की। एनाफेज सबसे छोटी स्टेज होती है और इसमें सिस्टर क्रोमेटिड डिवाइड हो जाता है। ये जो पॉइंट होता है इसके आधार पर डिवीजन हो जाता है, ये दो क्रोमेटिड बन जाते हैं, दो सिस्टर क्रोमेटिड का निर्माण होता है, दो सिस्टर क्रोमेटिड का निर्माण इसमें हुआ। Then telophase जो लास्ट फ़ेज़ है आपकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये ध्यान रखना जो प्रोफेज है ये वाली फ़ेज़ प्रोफेज, तो ये टीलोफेज क्या होगी, प्रोफेज की अपोजिट फ़ेज़ होती है, है ना। इसमें ये आप देखिएगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यहाँ लास्ट में हट जाती है और ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पुनः निर्मित हो जाती है, मतलब ये आपको बताना है। Then फिर आपकी नेक्स्ट है साइटोकाइनेसिस। तो what is the cytokinesis? कोशिका के आधार पर प्लांट सेल और एनिमल सेल में डिवाइड है। तो इसमें क्या होता है साइटोकाइनेसिस में, जो प्लांट सेल्स है ये देख रहे हैं आप दो सेल्स, इनमें सेल प्लेट का निर्माण होता है। ये बीच में आप देख रहे हैं सेल्स दो भागों में बट गई और बीच में एक प्लेट का निर्माण हो गया। तो ये प्लेट का निर्माण होता है फ्रेगमोप्लास्ट के द्वारा, ये प्लांट सेल में। एनिमल सेल में ये डिवीजन होता है, ये दो सेल्स खांच के रूप में, ये बीच का भाग जो आप देख रहे हैं ऐसे खांच के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो जब भी आपसे कोई पूछे कि साइटोकाइनेसिस में प्लांट सेल्स किसके माध्यम से डिवीजन का काम करती, तो आप बताएँगे सेल प्लेट और एनिमल सेल में खांच के माध्यम से। तो इनका पर्पस क्या है? इनका पर्पस वही है कि पेरेंट सेल से दो डॉटर सेल्स का निर्माण करना, है ना। तो ये माइटोटिक फेज है और सबसे इम्पोर्टेंट फेज था। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। ये आप सेल साइकिल यदि आप नहीं पढ़े हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इसको आप अच्छे से पढ़ लें, then उसके बाद तभी आपको ये समझ में आएगा। तो हम आपसे पहले भी बोले थे कि हम ये एक्सप्लेन करेंगे, बीएससी बीएड के सभी स्टूडेंट इसको अच्छे से देखें और समझें, और साथ में कोरोना से बचें, अपने घर पे रहें और अच्छे रहें, स्वस्थ रहें। Thank you so much.